Good afternoon, dear friends and students. Friends, आज एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए English vocabulary words लेकर आया हूँ। देखते हैं कि कौन से वर्ड हम आज नए सीखते हैं और उनके क्या क्या synonyms रहने वाले हैं, कैसे हम उसका प्रयोग कर सकते हैं डेली यूजेस में भी और कम्युनिकेशन स्किल्स में भी। Clear? So let's get started dear friends. पहला जो वर्ड दिया है वसल, नाउन है और ऐतिहासिक रूप से ये यूज़ किया जाता है, हिस्टोरिकल, जिसका मतलब होता है जागीरदार। जागीरदार यानी a holder of land by feudal tenure on conditions of homage and allegiance. इसका समानार्थी शब्द देखते हैं, similar, villein, liege, liegeman, man, bondsman, vavassor, serf, helot, slave, thrall, subject. Opposite जो इसका होगा फ्रीमैन एंड लॉर्ड, यानी कि एक जागीरदार का एक उदाहरण वह व्यक्ति है। अगर जागीरदार की हम बात करते हैं, उसका उदाहरण वह व्यक्ति होता है जिसे एक स्वामी की भूमि का हिस्सा दिया गया जाता था और जिसने खुद को उसे स्वामी के लिए गिरवी रख दिया था। एक जागीरदार का एक उदाहरण एक अधीनस्थ या फिर नौकर भी हो सकता है। एक व्यक्ति जो एक सामंती स्वामी से भूमि रखता था और श्रद्धांजलि और निष्ठा के बदले में सुरक्षा प्राप्त करता था। वसल यानी कि हम नौकर भी बोल सकते हैं, जागीरदार बोल सकते हैं, ठीक है। सामंत का जो है एक रखवाला भी हम उसे बता सकते हैं। विलन, आपने ध्यान देना स्पेलिंग पे भी और उच्चारण पे भी। विलेन और villain, spelling V I double L E I N, noun है। क्या मतलब होता है? In medieval England feudal tenants entirely subject to a lord or manor to whom he paid dues and services in return for land. अर्थात एक सामंती काश्तकार पूरी तरह से एक स्वामी या फिर जागीर के अधीन होता है विलन यहाँ पर मतलब है सामंती जो काश्तकार होता है, एक छोटा पट्टेदार आसामी या फिर किसान, दास जिसे हम बता सकते हैं, जिससे उसने भूमि के बदले में देय राशि और सेवाओं का भुगतान किया था या फिर किया करता है। विलन, अब विलन आपने देखना है spelling V I double L A I N, जो खलनायक होता है मूवीज़ में, फिल्मों में। नाउन है इन फिल्म, नॉवल और play, a character whose evil actions or motives are important to the plot. Pantomime villain, अब यहाँ पर देख सकते हैं पेंटामाइम का मतलब क्या होता है, मुकाभिन्य खलनायक, बदमाश, दुर्जन, pantomime. A theatrical entertainment mainly for children which involves music and topical jokes and slapsticks comedy and is based on a fairy tale or nursery story, usually produced around Christmas. A dramatic entertainment organizing in Roman time, Roman mime, in which performers express meaning through gestures accompanied by music. हम बता सकते हैं कि विलन एक खलनायक, बदमाश, दुर्जन है, या फिर पेंटामाइम जो चीज़ है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वह नाटकीय मनोरंजन है जिसमें कलाकार हाव भाव, गति आदि के माध्यम से अभिनय करते हैं, मूक अभिनय। एज अ वर्ब हम क्या बोल सकते हैं, एक्सप्रेस और represent by exaggerated mime. For example, they pantomimed picking up dropped food. उसी प्रकार देखिए serf, S E R F, serf, spelling पे आपने विशेष ध्यान देना है, उच्चारण ऑब्वियसली आप डिफरेंट पाएंगे। नाउन है इन द पास्ट, अगर हम पास्ट में विगत की हम अगर बात करते हैं, a person who was forced to live and work on land what belonged to a landowner whom they had to obey, यानी कि भूस्वामी को ज़मीन पर रहने, कार्य करने तथा आज्ञा पालन करने को विवश व्यक्ति कृषि दास बोल सकते हैं, दास बोल सकते हैं, गुलाम बोल सकते हैं, प्राचीन स्पार्टा का दास, उसे हम क्या बोलते हैं, सर्फ। इसके समानार्थी देखिए आप, similar, bondsman, slave, servant, menial, villein, thrall, helot, sheorl, vassal, liegeman. अगर ऑपोजिट की बात करते हैं, फ्रीमैन और मास्टर।
एक दूसरा सर्फ होता है S U R F, surf. Pronunciation same रहता है लेकिन स्पेलिंग हमारे पास अलग है, होमोनिम। ठीक है, ये इसीलिए दिया है हमें स्पेलिंग में कोई विरोधाभास ना रहे और डाउट ना रहे, शंका ना रहे कि वो स्पेलिंग क्या थी और हम क्या यूज़ कर रहे हैं। नाउन है जिसका मतलब होता है लहर या फिर तरंग, as a noun. The white part on the top of waves in the sea, समुद्री लहरों की फ़ैन। एज अ वर्ब क्या होता है? To stand और lie on a special board, a surf board, and ride on a wave towards the beach, यानी विशेष पट्टे पटरे पर खड़े होकर या फिर लेट कर लहरों से खेलना। अगर कंप्यूटिंग की हम बात करते हैं कंप्यूटर में, तो ये सर्फ का मतलब क्या होता है? Move from page to page और site to site on the world wide web. For example, the device allows you to surf the net and send emails. उसी प्रकार देखिए पेजेंट, पेजेंट स्पेलिंग देखना आपने, P E S N T, peasant. Peasant ये नाउन है, used specially in past time, ये पास्ट टाइम में यूज़ किया जाता था। A person who owns और rents a small piece of land on which he or she grows food and keeps animals in order to feed his her family. वह व्यक्ति जो स्वयं की या किराए पर की लिए छोटे भूखंड पर अपने परिवार के भरण पोषण हेतु खाद्यान्न उत्पन्न करता है तथा पशुओं का पालन करता है। आमतौर पे अगर शॉर्ट में बात करें तो उसे हम क्या बोलते हैं? खेतीहर, किसान, पेजेंट। सिमिलर देख लीजिए आप पहले, rustic, countryman, country woman, farmhand, swain, villein, serf, paysan, paysan, ये फ्रेंच वर्ड है। मुजिक, उसके बाद देखिए आप कुलक, कंपेशियनो, पाइसानो, आप पाइजोनो को बोल सकते हैं, ठीक है, कंटाडियोनो, कंटाडिनो, फला, रायट, कॉल, कॉटियर, कॉर्न, हाइंड, ये इसके समानार्थी हैं जो आपके फ्रेंच में एंड इटालियन में और अदर्स कंट्री से लिए गए शब्द हैं जो इसके सिमिलर मीनिंग में यूज़ किए जाते हैं। अगर डेरोगेटरी की बात करते हैं इनफॉर्मल में, तो इसका मतलब क्या होता है? An ignorant rude and unsophisticated person. For example, that is a civilized drink, you peasant.
उसके समानार्थी क्या होगा ये, अगर हम इसको डेरोगेटरी लैंग्वेजेस में अगर इसको हम लेते हैं तो जैसे कि lout, boor, oaf, clown, shull, yokel, bumpkin, village idiot, provincial, bargainian, churchit, culchit, culchie, bosthoon and bogman, clod, clodhopper, yahoo, hayseed, hick, rube, hillbilly, ocker, hoon, bevan, booner, bucolic. ये इसके आपके डेरोगेटरी वर्ड हैं जो हम इसके यूज़ में कर सकते हैं। एक और होता है pheasant, P H E A S N T, pheasant noun, जैसा कि आपको पिक्चर में दिख रहा है, तीतर, महुका, तीतर पक्षी, मनाल, a large long tailed game bird native to Asia, the male of which typically has very showy plumage. Plumage पक्षी जिसे हम बोलते हैं, यानी कि एशिया के मूल निवासी एक बड़ी लंबी पूंछ वाला खेल पक्षी है ये, जिसके नर में आमतौर पर बहुत दिखावटी पंख होते हैं, प्लूमेज बोलते हैं जिसे। एक और है pageant, pageant, P A G E A N T, pageant, ये भी नाउन है। ये क्या होता है, आपने सुना होगा ब्यूटी पेजेंट, विश्व सुंदरी और यूनिवर्सल जो होती है वुमेन, सुंदरता जो प्रदर्शन करते हैं उन संदर्भ में इसको यूज़ किया जाता है। पेजेंट, तमाशा, लीला, नुमाइश, थोड़ी देर की शान, झांकी, कौतुक, विहार स्थान, विहरण, यानी a type of public entertainment at which people dress in clothes from past times and give outdoor performances of scenes from history. लोक आमोद प्रमोद का एक प्रकार जिसमें लोग पुराने युग की वेशभूषा में इतिहास के प्राचीन दृश्यों का खुले में अभिनय करते हैं, झांकी बोल सकते हैं, शोभा यात्रा हम बता सकते हैं। सिमिलर देखिए parade, processions, cavalcade, cavalcade and scene, play, representation, tableau, tableau vivant, French word है, display, spectacle, extravaganza, show, promenade, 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 इसका उच्चारण है। नॉर्थ अमेरिका में जैसे कि हम बताते हैं अ ब्यूटी कंटेस्ट।
थरोफा, थरोफा आपने देखा होगा, ये शब्द नाउन है, मार्ग, रास्ता, गुजराह, गुजरगाह, प्रधान मार्ग, सार्वजनिक मार्ग, मुख्य सड़क, आम रास्ता। यह आम रास्ता नहीं है, आपने ये सुना भी होगा। A main road और street used by traffic in a city और टाउन और a route between two places. शहर आदि में होता है ना मुख्य मार्ग, सड़क, आम रास्ता, ठीक है। The teeming thoroughfares of central London, इसका समानार्थी देखिए, similar, street, road, roadways, avenue, boulevard, way, main road, high road, trunk road, artery, broadway, dual carriageway, है ना, clear way, motorway, auto road, autostrada, autobahn, highway, freeway, bikeway, crossway, turnpike, pike, throughway, expressway, super highway, interstate, national road, beef road, main drag. ठीक है, ये बहुत ही आम बोलचाल में बोले जाने वाला शब्द है और इसको हम रिप्लेस भी इन शब्दों में कर सकते हैं। उसके बाद देखिए mesne, M E S N E, mesne, ये एडजेक्टिव है और ये लॉ, कानून में प्रयोग किया जाता है। ये मीन, स्पेलिंग भी देखनी है आपने और उच्चारण भी देखना है। इंटरमीडिएट और intervening, a mesne lord is a landlord who has tenants holding under him while himself holding of a superior lord. Similar ideas and sub-infeudation and subcontract, subcontract, यानी एक मीन लॉर्ड एक जमींदार होता है जिसके पास किराएदार होते हैं, जबकि खुद एक श्रेष्ठ स्वामी होता है। इसी तरह के विचार उपसंघर्ष और उपसंविदा हैं, उसे क्या कहा जाता है कानून में? मीन कहा जाता है। दूसरा इसका विपरीत होता है डिमीन। डिमीन हिस्टोरिकल कार्यक्षेत्र, मालिकपन, आधिपत्य, विधि भी, है ना, स्वधारण, यानी कि a piece of land attached to a manor and retained by the owner for their own use. एक जागीर से जुड़ी भूमि का एक टुकड़ा है ये डिमीन, और मालिक द्वारा अपने प्रयोग के लिए रखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, because labour was cheap there were ample advantages in cultivating the demesne. चूँकि श्रम सस्ता था, डिमीन की खेती में पर्याप्त लाभ थे। लॉ में आपको पता है possession of real property in one's own right, यानी अपने आप में वास्तविक संपत्ति का कब्जा, उसे हम क्या बोलते हैं? डिमीन।
एक और मीन होता है M I E N mean, spelling अलग है, Pronunciation इसका जो उच्चारण है वो सिमिलर है। इस पर आपने गौर करना है कि हमने कौन सी स्पेलिंग कब यूज़ करनी है, कौन सा वर्ड हम कहाँ यूज़ कर रहे हैं। ये फॉर्मल नाउन है जिसका मतलब क्या होता है, दी अपीयरेंस, बिहेवियर और typical expressions of a person that shows their real feelings. व्यक्ति का, ठीक है, व्यवहार या फिर विशिष्ट अभिव्यक्ति जिससे आंतरिक भावनाओं का पता चलता है। हाव भाव बोल सकते हैं आप या फिर ढंग बोल सकते हैं। अब इसका विपरीतार्थ समानार्थी देखिए, similar word, appearance, look, expression, countenance, face, front, aspect, aura, demeanor, comportment, attitude, air, presence, manner, bearing, carriage, deportment, stance. Clear. उसके बाद देखिए आप एक और है mien, M E A N, mien. Spelling भी देखना आपने और उच्चारण तो आपको पता है कि सिमिलर हो रहा है। अब ये मीन क्या होता है, ये वर्ब है। एज ए वर्ब इसका क्या मतलब होता है, देखिए आप, टू एक्सप्रेस, शो और हैव एज अ मीनिंग, यानी अर्थ का व्यक्त करना या दिखाना या फिर उससे युक्त होना। What do you mean, जैसा हम बताते हैं what do you mean by this, तो ये वो वाला मीन है एज ए वर्ब, यानी कि what does this word mean. To want और intend to say something, to refer to somebody something, यानी कि कुछ कहने की इच्छा या इरादा होना, किसी व्यक्ति या वस्तु को निर्देश करना, जैसे I only meant that I couldn't come tomorrow and other day would be fine. अब इस अर्थ में भी इस मीन का प्रयोग किया जाता है। अगर हम एडजेक्टिव की बात करते हैं तो क्या मतलब होता है, wanting to keep money etcetera for yourself rather than let other people have it, यानी धन आदि स्वयं के लिए रखना ना कि दूसरों को देना। तो एडजेक्टिव के रूप में हम कैसे यूज़ करेंगे, कंजूस के अर्थ में या स्वार्थ के अर्थ में। जैसे it's no good asking him for any money, he is much too mean, नीचता के अर्थ में मीन। अगर हम एडजेक्टिव की बात करते हैं, धूर्त, चालाक, कंजूस, ठीक है। यूज्ड अबाउट पीपल और देयर बिहेवियर, अनकाइंड। अब जैसे व्यक्ति या व्यक्ति का आचरण के युक्त संयुक्त मनोवृत्ति वाला, जैसे it was mean to him not to invite you to. अगर सिमिलर की बात करते हैं, वर्ब का ही हम लेते हैं, जैसे कि अर्थ बताना, दिखाना या उससे कोई युक्ति होना। सिमिलर में देखिए signify, convey, denote, Designate, indicate, connote, show, express, spell out, stand for, represent, symbolize, imply, purport, suggest, intimate, insinuate, get at, betoken. अगर हम दूसरे मीनिंग की बात करते हैं, जैसे कि टू वेट और इंटेंट टू से समथिंग, यानी कुछ कहने की इच्छा या इरादा होना, इसका समानार्थी हम क्या बोलेंगे? Intent, aim, plan, design, have in view, contemplate, think of, purpose, propose, set out, aspire, desire, want, wish, expect. ये समानार्थी वर्ड हम जो है यूज़ कर सकते हैं। क्लियर? उसके बाद देखिए आप एक और होता है मेन। अब मेन देखना आपने, M A I N main, ठीक है, ये एडजेक्टिव है, चीफ इन साइज और इम्पोर्टेंस, अ मेन रोड बोलते हैं ना, मुख्य मार्ग, मेन मुख्य। सिमिलर देखिए आप, principal, chief, head, leading, foremost, major, ruling, dominant, central, focal, key, prime, master, premier, primary, first, high, grand, fundamental, supreme, predominant, pre-eminent, paramount, overriding, cardinal, crucial, vital, critical, capital, pivotal, salient, elemental, essential, staple, intrinsic, urgent. आप देख सकते हैं कितने सारे अर्थ हम जो है इससे ले सकते हैं, सिर्फ एक मेन वर्ड के अलावा। अगर हम मेन कोई वर्ड यूज़ कर रहे हैं तो इसकी जगह हम ये वाले वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। अपोजिट क्या रहेगा? सब्सिडरी या फिर माइनर। एज इन नाउन क्या होता है? A principal pipe carrying water और गैस टू बिल्डिंग्स और taking sewage from them, a faulty gas main. अगर आर्केक लिटरेरी की बात करते हैं, प्राचीन की, the open ocean main, for example similar अगर इस अर्थ में लेते हैं, sea, ocean, deep, brain and drink. Clear? उसी प्रकार देखिए एक spelling main, M A N E, M A N, spelling same है, Pronunciation सेम है और स्पेलिंग अलग अलग है। अब मेन क्या होता है देखिए, noun, a long hair on the neck of a horse और मेल लॉयन, यानी घोड़े या नर शेर के लंबे बाल, अयाल जिसे बोलते हैं। आप देख सकते हैं मेन कहाँ लिखा है, घोड़े के जो लंबे बाल होते हैं उसकी गर्दन पर। और बाकी भी आप देख सकते हैं ये कौन कौन से पार्ट्स इसमें है अपनी वोकेबलरी इंप्रूवमेंट करने के लिए। उसके बाद देखिए मेन, आपको तो पता है कि ये मेन क्या होता है। नाउन अडल्ट मेल पर्सन, पुरुष, आदमी, वयस्क पुरुष। स्पेलिंग Pronunciation पे आपने फोकस करना है। A person of either sex, male और फीमेल, इंसान, व्यक्ति, पुरुष या स्त्री। अगर वर्ब की बात करें, आपको हैरानी होगी कि मैन तो एक नाउन ही होता है, लेकिन अगर वर्ब के रूप में करेंगे तो क्या मतलब होता है? टू ऑपरेट समथिंग और to provide people to operate something, यानी किसी वस्तु का परिचालन करना या उसके लिए व्यक्ति उपलब्ध कराना। For example, the telephones are manned twenty four hours a day. अब सिमिलर देखिए पहले आप, आदमी का भी सिमिलर है, जैसे male, gentleman, guy, fellow, gent, mother, son, bloke, chap, geezer, lad, Joe, dude, bro, hombre, digger, oak, ओ, ओन, बुडॉक, काउ, कॉल। ये जितनी भी वर्ड है ये डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस से लिए गए हैं, जिसका समानार्थी क्या होता है? मैन, आदमी, पुरुष। ब्रेजनली, ब्रेजनली क्या होता है? एडवर्ब है, निर्जलता से, निर्लज्जता से, बेशर्मी से। In a bold and shameless way they are brazenly defying the law, बेशर्मी से कानून को तोड़ रहे थे। ये क्या होता है? रेस्टलेस लेग्स सिंड्रोम्स। आपका पैर सो जाता है जब आप चौकड़ी मारकर बैठते हैं या फिर सोते हैं या ऐसी मुद्रा में बैठते हैं जब आपका पैर सुन्न हो जाता है, सो जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? रेस्टलेस लेग्स सिंड्रोम होता है। आप देख सकते हैं legs syndrome typically occurs while sitting और lying down. It generally worsens with age and can disrupt sleep. कारण क्या क्या हो सकते हैं? देखिए आप, बर्निंग हो सकती है आपके लेग्स में, cramping, pain, numbness, crawling, aching, tingling, itching. ये सारे लक्षण जो होते हैं यह हमारे पैर के सोने के होते हैं। काउंटर पार्ट, काउंटर पार्ट क्या होता है? नाउन है। A person और thing that has similar position और function in a different country और ऑर्गेनाइजेशन, अर्थात वह व्यक्ति या वस्तु जो अन्य देश या संगठन में समान पद पर है, प्रतिरूप, प्रतिस्थानी। सिमिलर देख लीजिए, equivalent, opposite number, pair, equal, parallel, complement, match, twin, mate, fellow, brother, sister, analogue, correlative, copy, duplicate, compare, coequal. अगर लॉ की बात करें, one of two copies of a legal document, उसे भी काउंटर पार्ट बोलते हैं। टेटाडिमेलियन, टेटाडिमेलियन एडजेक्टिव है, टैटर्ड और डिलैपिडेटेड नाउन में है। ये क्या होगा? स्लबॉडिगलियन, स्लबर्डिगलियन एज ए नाउन जो क्या होता है, आर्केक या फिर या फिर स्लोवनली और worthless person, a person in tattered clothing, चिथड़े पोश, जो फटे पुराने कपड़े इत्यादि पहनता है, गंदा कुचेला, मैला कुचेला रहता है, टेटरडिमेलिन उसे हम कहते हैं। स्लबरडिगलियन भी उसे कहा जाता है। जेरियाट्रिक, जेरियाट्रिक एडजेक्टिव है, वृद्ध परिचर्या से संबंधित, यानी कि related to old people specially with regard to their health care. A geriatric hospital noun है ये, ठीक है। जेरोंटोलॉजी ये इससे संबंधित है, यानी the scientific study of old age, the process of ageing and the particular problems of old age people. An old person who is receiving special care, उसे बताता है जेरियाट्रिक या फिर gerontology. A rest home for geriatrics, clear. उसी प्रकार देखिए फ्यूडल, फ्यूडल एडजेक्टिव है, connected with the system of feudalism, सामंतवाद से संबंधित, ठीक है। टेनेंट, अब ये टेनेंट क्या होता है, नाउन है, या फिर हम क्या बोल सकते हैं इसको, नाउन कमरे के अंदर फ्लैट, कमरे, फ्लैट, भवन या भूखंड का किराया देकर उपयोग करने वाला व्यक्ति, उसको टेनेंट बोलते हैं। किराएदार, भूखंड का पट्टेदार, पट्टेधारी, आसामी। A person who occupies land or property rented from a landlord, council house tenants. Similar देखिए occupant, resident, inhabitant, uh, lessee, renter holder, addressee, lodger, boarder, occupier, sitting tenant, roomer, dweller, feodary. और अपोजिट क्या होगा उसका, owner. As a verb occupy property as a tenant. The house was tenanted by his cousin. Clear. उसी प्रकार देखिए एक और स्पेलिंग सिमिलर है, वो होता है टेनेट, जिसका मतलब होता है नाउन, सिद्धांत या अभिमत जिस पर अन्य सिद्धांत आधारित होते हैं, उसे बोलते हैं tenet. A principle or belief, especially one of the main principles of our religion or philosophy, the tenets of our democratic society. Similar देखिए principle, belief, doctrine, uh, precept, creed, credo, article of faith, dogma, canon, rule, theory, thesis, conviction, persuasion, idea, view, opinion, uh, position, hydro, uh, position, hypothesis, postulation, presumption and ideology. ये सारे सिद्धांत से संबंधित synonyms थे।
उसके बाद देखिए लैंडलॉर्ड, नाउन, पैसे के लिए मकान किराए पर देने वाला पुरुष या फिर मकान मालिक, मदिरालय या छोटे होटल आदि का स्वामी या प्रबंधक बोल सकते हैं। A man in legal use also a woman who rents out land, a building और accommodation. Similar देखिए publican, licensee, innkeeper, manager, manageress, pub owner, proprietor, landlady, hotel keeper, hotelier, host, mine host, restaurant, restauranteur, bar keeper, barman, barmaid, bar person. A man who keeps lodgings, a boarding house or a pub. उसका समानार्थी क्या होगा? Proprietor, lessor, letter, house holder, land owner, land holder, master. अगर अपोजिट की बात करते हैं, टेनेंट, लॉजर। क्लियर। उसी प्रकार देखिए manor, M A N O R, spelling पे भी गौर करना है आपने। ए नाउन है, large house in the country that has land around it. ग्रामीण अंचल में बड़ा भवन जिसके साथ ज़मीन लगी हो, जमींदार का घर या फिर सामंत भवन। इनफॉर्मल की अगर बात करते हैं, the district covered by the public station, they were the disputed rulers of the manor. Clear. उसी प्रकार देखिए आप, एक और स्पेलिंग होती है M A double N E R, manner, तरीका, किसी काम को करने का या कुछ घटित होने का तरीका, रीति, नाउन है ये। A way in which the thing is done और happens, taking notes in an unobtrusive manner. Similar देखिए आप, way, fashion, mode, means, method, system, style, approach, technique, procedure, process, methodology, modus operandi, form, routine, practice. या फिर इसका मतलब और होता है a person's outward bearing और way of behaving towards other, his arrogance and pompous manner, यानी दूसरों से व्यवहार करने का तरीका, व्यवहार या फिर आचरण। उसका सिमिलर क्या रहेगा? Demeanour, air, aspect, attitude, appearance, look, bearing, caste, deportment, behaviour, conduct, comportment, mien. Clear. हमने कुछ एक शब्द इसमें से जो सिमिलर आए हैं वो हम कर चुके हैं, so pay attention to that particular word also. अब देखिए आप एयर, आपने देखा होगा दो तीन बार इसमें आया था ये शब्द। आप सोच रहे हैं कि एयर का मतलब तो हवा होता है, फिर भी ये इसमें क्यों दिया है, आचरण के अर्थ में क्यों दिया हुआ है। ठीक है, अब सबसे पहले देखते हैं कि इसका जो उच्चारण जो होता है, आप पहले वो देखिए।
कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है air, A I R, air. Aviation, विमान वहन यानी विमान बनाने या उड़ाने की विद्या, वैमानिकी। इसमें क्या मतलब होता है? नाउन है। Referring to the use of aircraft, air traffic. अगर ब्रॉडकास्टिंग की बात करते हैं, रेडियो या टेलीविज़न कार्यक्रम प्रसारित करना, ठीक है, उसमें भी ये नाउन का काम करता है। The earth atmosphere is as a medium for transmitting radio waves. Radio transmission stations have successfully sold products over the air. As a verb, broadcast a program on radio or television. The programs were aired on India's state TV network. With example दिया गया है। अगर हम सिमिलर की बात करते हैं इसी में ही ब्रॉडकास्ट के अर्थ में, transmit, beam, televise, show, telecast, relay, disseminate. Science में, साइंस जिसका मतलब क्या होता है, भौतिक जगत और प्रकृति के नियमों का अध्ययन और ज्ञान, विज्ञान, विज्ञान की कोई शाखा जैसे कि जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान आदि। नाउन होगा वहाँ पर जिसका मतलब होगा एयर का। One of the four element in ancient and medieval philosophy and in astrology, considered essential to the nature of the signs of Gemini, Aquarius and Libra. The air sign, the breeze or light wind, plural noun airs. Clear? Similar क्या रहेगा इसका, प्लूरल नाउन एयर्स का ब्रीज, ड्रोट, विंड। अगर म्यूजिक की बात करें, म्यूजिक में एयर का क्या मतलब होता है? नाउन, गाए जाने या वाद्य यंत्रों पर बजाए जाने के लिए स्वरों का विशेष संयोजन, उसे क्या बोलते हैं? संगीत, म्यूजिक। अ ट्यून और शॉर्ट मेलोडियस सॉन्ग, एयर बोलते हैं उसे। For example, traditional Scottish airs sung in the Gaelic tongue, similar tune, melody, song, theme, strain, refrain, piece, area and lay. Similarly देखिए आप एयर का अदर्स में क्या मतलब होता है। अगर नाउन की बात करें, the mixture of gases that surrounds the the earth and the people, animals and plants breathe, यानी पृथ्वी के चारों ओर गैसों का मिश्रण जिससे व्यक्ति, जानवर और पौधे सांस लेते हैं, वायु, हवा। तो इसके अलावा हम इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, ये मैंने आपको पिछली स्लाइड में अंडरस्टैंड करवाया। जैसे कि the space around and above things, दूसरा अर्थ क्या होगा इसका, भूसतह से ऊपर खाली स्थान, उससे भी हम एयर बताते हैं। जैसे travel and transport in the aircraft, विमान द्वारा यात्रा या परिवहन। फिर तीसरा क्या होता है, द पर्टिकुलर फीलिंग और impression that is given by somebody something, यानी किसी व्यक्ति या वस्तु द्वारा उत्पन्न विशेष भावना या प्रभाव।
As a verb, past tense aired, past participle aired, third person present airs, gerund और present participle airing. To put clothes etcetera in a warm place or outside in the fresh air to make sure they are completely dry, to become dry in this way, यानी कपड़े आदि को सुखाना, कपड़े आदि का सूखना, उसे भी हम एयर बोलते हैं एज ए वर्ब के रूप में। To make room air etcetera fresh by letting air in it to become fresh in this way, यानी कमरे के भीतर ताज़ी हवा आने देना, उसे भी हम क्या बोलते हैं एयर। खुले में जाकर ताज़ी हवा खाना, ठीक है। To tell people that you think about something, यानी अपने विचार अभिव्यक्त करना, उस चीज़ को भी हम एयर बता सकते हैं, या मन की बात करना, जैसे meeting in which long standing grievance were aired. Clear? उसी प्रकार देखिए एयर के फ्रेजेस क्या क्या होते हैं। आ एयर्स एंड ग्रेसेस, हाव भाव या नाजो अंदाज। डेरोगेटरी ब्रिटिश में क्या मतलब होता है? An affectation of superiority. Young master Tristan with his fancy education and his airs and graces. In the air, ये एडवर्ब है हवा में, यानी felt by number of people to be happening और about to happen. For example, panic was in the air. On the air, the air, radio से, being broadcast on radio or television. For example, the Wacky series has been on the air for 10 years. Off the air, हवा से बाहर, not being broadcast on radio or television. For example, I wish they would take him off the air. उसके बाद देखिए टेक द एयर, हवा ले लो। Uh, go out of doors. I had a sudden feeling to get out and take the air. Example भी देख लीजिए हम कैसे यूज कर सकते हैं। Up in the air, up of a plan और issue still to be settled, unresolved. The fate of the power station is up in the air. इसी का समानार्थी देखिए, uncertain, unknown, undermined, undetermined, unsettled, unresolved, unsure, pending, in the balance, and debatable, in doubt, dicey, hairy, iffy, dodgy. ठीक है, ऑपोजिट क्या बनेगा? Certain, settled. Last but not the least, walk on air, खुशी से फूला ना समाना, feel elated. Most couples feel they are walking on the air, uh, on air on their wedding day. Thanks, dear friends, for your precious time. Have a nice day.